आपने इस गन का वीडियो दिखा होगा और मैं आपके लिए एक और गन लिखे आया हूँ ये है Glock 17 Gen 4 अब ये एक बहुत ही फेमस गन है और अक्शल गन की तरह दिखता है वैसे ये रियल गन नहीं है बलकि ये एक air gun है इस वीडियो में आपको इस Glock 17 Gen 4 के बारे में बताने वाला हूँ वैसे Gen 5 ही मार्केट में अविलेबल है लेकिन मैंने खास करके ये जो Gen 4 है इसे इसलिए खरीदा हुआ है क्योंकि इसमें एक खास फीचर है जो कि आपको Gen 5 में नहीं मिलता है तिकते रही है ये जो गन है 61911 इसका वीडियो मैंने काफी समय पहले बना दिया था और ये सीओ टू पावर्ड है सेमी आटो एर गन है और इसके लिए आपको लाइसेंस की जरूत ने पड़ेगी ये जो कंपनी है यूमरेक्स इसके पास ऑफिशियल लाइसेंस है ग्लॉक 17 बनाने का खास करके ये जो एर गन है इसके लिए तो बॉक्स मैंने खोल दिया है औ और बहुत सारी चीजे हुबा हुग सेम है इसके पहले कि मैं आपको इस गन के बारे में अदिक जानकारी दूँ चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि बॉक्स मैं इसके अलावा आपको क्या क्या मिलने वाला है तो यह है यूजर मानल जिसमें आपको इस प्रड़क्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी किस प्रकार से आप यह जो प्रड़क्ट है इसका उप्योग कर सकते हैं और इसके अलावा यह रिखें वैसे इस बॉक्स के साथ में मुझे यह दो CO2 cartridges मिला हुआ है अब यह डिपेंड करता है कि आप कहां से इसे खरीदते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली शायद आपको यह मिल सकता है नहीं भी मिल सकता है और साथ में कुछ बीबीज भी इसके अंदर आया हुआ है यह एलन की जो की बहुत ही important है और यह रिखें इस प्लास् सकते हैं यह देखें इस प्रकार से अब यह लगाने के बार जो distance है थोड़ा सा और बढ़ जाता है डिपन करता है कि अगर आपको यह यूज करना है तो according कि आप यूज कर सकते हैं और यह जो पिन है इसे यहाँ पर आपको इस प्रकार से डालना है और यह असानी से निकल ज करते हैं यह बहुत ही reliable है और इनका सबसे बड़ा advantage यह है कि यह lightweight है वैसे इसकी बॉड़ी है यह सिर्फ यह उपर का भाग है यह जो slider है यह metal का बना हुआ है इसके अलावा जो भी अन्या पांठ है यह मुझे लगता है कि polycarbonate material से बना हुआ है यहाँ पर देखें लिखा हु वो एक तरह से built-in है तो काफी बढ़िया दिखने वाला gun है और अगर मैं इसे इसके पहले मैंने जो gun का review किया था उसके साथ में comparison करूँ तो यह देखें दोनों ही guns का अपना-पना look है लेकिन यह काफी impressive है और एक तरह से compact type का भी है यहाँ पर दिखिए Glock 17 Gen 4 लिखा हुआ है Austria और इस side पर कुछ numbers दिया हुआ है और नीचे की तरफ अगर आप देखें यहाँ पर यह देखिए तो यहाँ पर .177 caliber लिखा हुआ है अब जितने भी air guns है जिनका caliber .177 है उनके लिए आपको license की जरूत में पड़ेगी लेकिन जब कभी आप इस प्रकार के guns खरीते हैं त in fact जो real gun है उसमें भी आपको इस प्रकार का slider मिलने वाला है अब देखें जो trigger button है अब यह काम कर रहा है इसे मैं पूल करता हूँ अब फिर से जो trigger है काम करेगा लेकिन अगर मुझे इसे lock करना है तो यह देखें इस प्रकार से आप यह जो gun है से lock कर सकते हैं फिर से मैं lock किया हुआ है और यह पूरा का भाग है यह metal का है यहाँ पर देखिए एम लेने के लिए आपको इस प्रकार का option दिया हुआ है handling बहुत ही बढ़िया है और यह जो gun है काफी बढ़िया दिखता है अब तब तो मैंने इससे fire नहीं किया है लेकिन इसे मैं जल्दी test करने वाल हूँ फिलाल यह दिखिए यह है magazine release button इसे प्रेस्ट करते ही जो magazine है इस प्रकार से बाहर आ जाता है अब इसका जो magazine है इसके पहले जो मैंने गन का वीडियो बनाया था यह दिखिए वड़ा इसमें जो magazine है वो इस प्रकार से है छोटा सा है और यह जो gun है इसमें जो co2 capsule है व और यहाँ पर lock system दिया हुआ है इस प्रकार से यह देखिए अब यह lock है अब यह unlock है अब इस gun में locking system यहाँ पर दिया हुआ है लेकिन अगर आप यहाँ पर trigger की तरफ ध्यान दे तो यहाँ पर double trigger है तो यह भी एक तरह से safety mechanism है मतलब कि अगर आप directly जो trigger है उसे प्रेस करेंग उसे भरना है फिलाल जब मैं इस gun का actually उप्योग करूंगा तब मैं आपको बीवी है वो भर के बताने वाला हूँ और इसका जो firing test है वो भी करने वाला हूँ और यहाँ पर देखिए हूब आ हूँ जैसा कि real lock है उसका जो magazine है उसी प्रकार का replica है फर्क सरफ इतना है कि यह ए आपको बता है था box के अंदर आपको मिलता है उसका आपको उप्योग करना है और यह देखिए इस प्रकार से यह स्लाइड हो जाएगा और यहाँ पर आपको यह जो capsule है CO2 capsule इसे आपको इस प्रकार से दालना है फिलाल मैं इसे नहीं दालने वाला हूँ जब मैं इस gun का testing आपको बताने किला हूँ फिलाल मैं इसमें capsule इसले नहीं दाल रहा हूँ क्योंकि एक बार मैंने इसमें capsule दाल दिया तो मुझे यह जो capsule है इसे तकरीबन दो या तीन दिन में यूज करना है इसे आपको तकरीबन यह मैगजिन है जिसमें 18 बुलेट्स आप दाल सकते हैं जो मैगजिन है यह काफी हेवी है और आपको वैसा ही फील मिलता है जैसा कि जो गलॉक 17 रियल गन है उस प्रकार का मैजिन को आपको इस प्रकार से दालना है और यह जो slider है इसे पीछे मूव करना है अब यह रेडी है और आपको सिर्फ शूट करना है फिलाल यह empty है इसमें मैं जैन 4 है इसे मैंने इसलिए खरीदा है क्योंकि इसमें एक ऐसा सिस्टम है जो कि जैन 5 में नहीं दिया हुआ है और यह जो फीचर है मुझे काफी बढ़िया लगा और मैं चाहता था कि जैन 5 में अगर यह फीचर होता तो मैं शायद जैन 5 ही खरीदा लेकिन अनफॉशनेट इस को फ्रेस करके नीचे मुव करना है और यह देखे इसपर कार से। जह स्लाइडेटर है इसे मैंने बाहर निकाल दिया है तो यह पर निकाल सकता हूँ नोहीं कर सकता हो देख सकते हैं और हुनासा ऑइल दिख रहा है तो अगर आप ड़स्टी मेरेंट में इस गन का को फीचर है जो कि Glock 17 Gen 5 में नहीं दिया हुआ है मतलब कि यह बटन है Glock 17 Gen 5 में दिया हुआ है लेकिन इस प्रकार से आप जो slider है इसे खोल नहीं सकते हैं तो इसे मैं फिर से लगा देता हूँ देखिए इस प्रकार से अब ये तयार है ये देखिए तो इस प्रकार से गन का जो उपर वाला भाग है इसे आप निकाल सकते हैं जैसे कि real guns में होता है और अगर आप खास करके movies बनाते हैं जहाँ पर इस प्रकार के नकली गन का उप्योग कर रहे हैं तो ये जो feature है खास करके काम में आ सकता है आपने ये जो air gun है इसे clean करने के आपको ज़्यादा जरूत नहीं पड़ेगी इनका जो life है काफी बढ़िया रहता है ये रिखें आगे से ये इस प्रकार का दिखता है हूबहू जो real gun है उसकी जैसा feel ये देता है फिलाल तो मैं इसे fire नहीं करने वाला हूँ लेकिन जल्दी मैं इ पिछे slide होने वाला है और फिर से इस position में आने वाला है और जब इसका bullets है ये empty हो जाता है तब ये इस position में आके lock हो जाएगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि इसमें bullet नहीं है और जो blowback feature है ये खास करके इसमें जो co2 आप add करने वाले हैं उससे काम करता है automatic mechanism